Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं क्योंकि इस पर बहुत दिनों से डिबेट भी चल रही है और रिसेंटली Current Affairs के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is Chandrayaan mission third. Okay, तो chandrayaan 3 के बारे में डिस्कस करूंगा। अब देखिए, आपने बहुत सारे लेक्चर्स ऑलरेडी चंद्रयान पे देख लिए होंगे मेरे अकॉर्डिंग, बट मैं यहाँ पर एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट डिस्कस करूंगा। जो भी एग्जाम में जिस तरह क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं chandrayaan 3 से, उनको हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं chandrayaan 3 को। ओके, सबसे पहले देखिए chandrayaan 3 नाम से आप देखिए चंद्रयान, इसका मतलब क्या है? देखिए एक संस्कृत वर्ड है, इसका मतलब होता है मून व्हीकल, याद रखिएगा। तो मून में जाने का जो व्हीकल होता है उसको हम कहते हैं चंद्रयान। तो चंद्रयान का लिटरली मतलब इन संस्कृत यही होता है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, अगर हम देखें चंद्रयान मिशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि Indian Space Research Organisation that is ISRO के एट प्रेजेंट चीफ कौन है जब ये chandrayaan 3 mission launch किया गया है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना एस सोमनाथ जो है वो प्रेजेंटली isro के चीफ हैं। एक पॉइंट तो आपको ये याद रखना है। उसके अगर हम बात करें chandrayaan 3 mission के बेसिक्स आपसे कोई ऑब्जेक्टिव पूछे कि chandrayaan 3 का ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, तो याद रखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि इंडिया इट्स पहले पहला पॉइंट है कि वो इंडिया का लूनर मिशन है, मतलब ऑफकोर्स मून का मिशन है, जिसका एम क्या है, which aims to be the world's first mission to soft land near the lunar south pole. तो याद रखिएगा अगर हमारा ये सेफ लैंडिंग हो जाती है, अभी लैंडिंग नहीं हुई है, बट अगर सेफ लैंडिंग हो जाती है तो वर्ल्ड की पहली कंट्री बन जाएंगे जहां हमने सेफ लैंडिंग करा दी है। कहां पर? That is at south pole. तो मून के साउथ पोल पर बहुत सी कंट्री मून पे तो गई हैं, बट साउथ पोल पर अभी तक कोई नहीं गया क्योंकि डिफिकल्ट भी होता है साउथ पोल में जाना मून के। तो इंडिया का याद रखिए chandrayaan 3 mission south pole पे ही जा रहा है। चंद्रयान 2 भी वहीं पर जाने की कोशिश किया था, बट चंद्रयान 2 फेल हो गया था लैंडिंग के टाइम पर। ओके, बट जो chandrayaan 3 है उसका भी एजेंडा ये है, तो अगर हमने सेफ लैंडिंग कराई तो वर्ल्ड की पहली कंट्री हम बन जाएंगे। ओके, दूसरी बात याद रखिएगा, इसमें हम जब लैंड कराएंगे तो हमारा एक रोवर निकलेगा, मतलब लैंडर जब लैंड करेगा मून में तो वहाँ से एक रोवर निकलेगा, है ना, और वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। पिछली बार हमारा लैंडर ही लैंड नहीं कर पाया था, रोवर तो बाद में ही निकलना था, तो लैंडर ही लैंड नहीं किया। तो यार ये इसका एम क्या है, to land a rover on the lunar south pole. तो साउथ पोल में जाकर लैंडर रोवर वहां से निकलेगा और फिर जो एक्सपेरिमेंट्स हैं उनको किए जाएंगे। तो बेसिक आपको पहले तो chandrayaan 3 के बारे में ये पता होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि मून पे और कोई कंट्री नहीं गई है, मून पे और कंट्री गई हुई है और इंडिया मून पे अगर पहुंच जाता है, लैंडिंग करा देता है, तो इंडिया फोर्थ कंट्री हो जाएगी, बट साउथ पोल में पहुंचने वाली पहली कंट्री होगी। तो डिफरेंस याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। chandrayaan 3 आपको पता होगा इसको लॉन्च किया गया 14 जुलाई 2023 को। टाइमिंग था दो बज के पैंतीस पी एम, अब दोपहर के 2 बजे हुए थे, ये भी आपको याद रखना है, है ना। और कहाँ से लॉन्च किया गया है? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा। तो याद रखिए सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I hope आपको पता होगा श्रीहरिकोटा कहाँ पर है। ये नहीं पता यार तो कमेंट बॉक्स में चलो मैं देखता हूँ कौन कौन बताता है श्रीहरिकोटा कहाँ पर लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, आगे बढ़ते हैं।
मैंने आपको बताया it will be land on the moon south pole, moon के साउथ पोल में लैंड करेगा। A location where the presence of water molecules was discovered, मतलब ऐसी लोकेशन जहां पर हम वाटर मॉलिक्यूल्स हमने डिस्कवर्ड किए थे during India's inaugural moon mission, मतलब जो हमारा जो पहला मून मिशन था चंद्रयान 1 जो 2008 में लॉन्च हुआ था, उसकी डिस्कवरी के अकॉर्डिंग हमें पता है कि वहां पर प्रेजेंस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स हैं। उसी को देखते हुए हम साउथ पोल में याद रखिएगा लैंड करने वाले हैं। ठीक है, अभी हमने लैंडिंग नहीं की थी, चंद्रयान 1 मिशन में हमने लैंडिंग नहीं की थी, अब हम लैंड करने वाले हैं। सेकेंड में कोशिश की, फेल हो गए, बट थर्ड में हम फिर से कोशिश करें कि वहां पर जाकर लैंड कर सके, अपने रोवर को फिर जाके वहां पर मूव करा सके। ठीक है, अब मैं आगे बताऊंगा लैंडर रोवर ये सब क्या है, आगे डिस्कस होगा। और याद रखिएगा ये अगर हम कर देते हैं, मतलब हम अगर हम लैंड कर जाते हैं तो हम वर्ल्ड की फोर्थ कंट्री होने वाले हैं, और साउथ पोल में लैंड करेंगे ऑफकोर्स तो हम वर्ल्ड की फर्स्ट कंट्री भी हो जाएंगे। साउथ पोल में लैंड करने वाली फर्स्ट कंट्री, मून में लैंड करने वाली फोर्थ कंट्री हो जाएगी, क्योंकि मून में ऑलरेडी यार यूएसए, सोवियत यूनियन मतलब रशिया की बात करूं, और चाइना ऑलरेडी लैंड कर चुके हैं मून में, बट साउथ पोल में अभी तक किसी ने लैंड नहीं किया है। तो ये पॉइंट आपको जरूर याद रखना है। ओके, आगे अगर बात करूं तो इसको लॉन्च किया जा रहा है, कौन से व्हीकल को यूज किया जा रहा है, तो याद रखिएगा लॉन्चिंग व्हीकल मार्क 3, याद, याद रखिए this is important, L V M three, जिसको हम फैट बॉय भी कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? फैट बॉय। तो ये भी आपको रखना, फैट बॉय इसको कहा जा रहा है एल वी एम थ्री को, जो कि जिससे हमने अपने रॉकेट को लॉन्च किया है। ओके, लॉन्चिंग व्हीकल है ये आपका। अब chandrayaan 3 mission की अगर बात करूं तो बिल्कुल जिस तरह चंद्रयान 2 में जो हम कंप्लीट नहीं कर पाए तो उसी को फॉलो अप करते हुए chandrayaan 3 launch किया गया है। चंद्रयान 2 हमने 2019 में लॉन्च किया था। ओके, तो Chandrayaan 3 is follow on mission to Chandrayaan 2 to demonstrate end to end capability, वही है दैट इज सेफ लैंडिंग है, पहले लैंड कराएंगे और फिर वहां से रोवर जो है वो लूनर सरफेस में मूव करेगा। ओके, तो बिल्कुल उसी का फॉलो अप मिशन है जो वहां पर हम नहीं कर पाए तो उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। अब देखें यहाँ पर मेनली आप देखेंगे chandrayaan 3 में तीन बेसिक मेजर मॉड्यूल्स हैं। पहला क्या? पहला याद रखिएगा प्रपल्शन मॉड्यूल। प्रपल्शन मॉड्यूल क्या करेगा? लैंडर और रोवर को वहां तक पहुंचाएगा। कहां पे? याद रखिएगा अभी मैं आगे डिस्कस करूंगा, दैट इज ऑर्बिट तक पहुंचाएगा। फिर वहां से आप देखेंगे lander, sorry propulsion module lander rover को ऑर्बिट तक पहुंचाएगा, 100 किलोमीटर के ऑर्बिट तक। फिर वहां से लैंडर रोवर को ले जाएगा कहां तक? सरफेस पे। और फिर रोवर क्या है, मूव करेगा कहां पर? अर्थ के मून पर। तो तीन मेजर चीज है, प्रपल्शन मॉड्यूल लैंडर और रोवर को ले जा रहा है, फिर लैंडर रोवर को ले जा रहा है, फिर फाइनली रोवर याद रखना आपको मून के सरफेस पे पहुंच रहा है। चलिए मैं इसको और थोड़ा डिटेल में डिस्कस करता हूं, बट उससे पहले बता दूं, आपको ये लग रहा होगा सर लॉन्च तो कर दिया हमने, कब? 14 जुलाई को, बट ये पहुंचेगा कब? तो बता दूं ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि it aims to reach moon in 40 days. 40 days में ये मून में पहुंच जाएगा। एक्सपेक्टेड सॉफ्ट लैंडिंग जो है एक्सपेक्ट हम कर रहे हैं ट्वेंटी थर्ड या ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को हमारी सेफ लैंडिंग हो जानी चाहिए। तो देखते हैं जब लैंड होगी तो वापस ही अगस्त में ही वापस चीज़ न्यूज़ में आ जाएगी। ओके, अब मैं आपको बेसिक बता दूं, तीन बेसिक मॉड्यूल हैं।
तो जो प्रपल्शन मॉड्यूल है वो क्या करेगा, लैंडर और रोवर को लेके याद रखिएगा 100 किलोमीटर की लूनर ऑर्बिट तक पहुंचा देगा। 100 किलोमीटर की लूनर ऑर्बिट मतलब मून के ऑर्बिट पे हम पहुंच जाएंगे। उसके बाद क्या होगा, जो लैंडर होगा will have the capability to soft land, वो सॉफ्ट लैंड करेगा एक स्पेसिफाइड लूनर साइट में, जो कि ऑफकोर्स साउथ पोल में है, वहां लैंड करेगा। और जब वहां पे लैंड कर जाएगा फॉर एग्जांपल लैंडर, तो वहां से निकलेगा आपका क्या, दैट इज रोवर। और रोवर क्या करेगा, rover which will carry out, वो वहां से बाहर निकलेगा और इन सिटू केमिकल एनालिसिस, मतलब वहीं पर जो केमिकल एनालिसिस करना है उनमें वो करेगा of the lunar surface during the course of its mobility. तो उसका एक काम है वहां पर केमिकल एनालिसिस करना। ओके, तो याद रखना आपको प्रपल्शन मॉड्यूल है, देन लैंडर है और देन रोवर है। आप कह रहे होंगे सर इनके कोई नाम स्पेसिफिक रखे गए हैं क्या, उनको मैं जरूर डिस्कस करूंगा, क्योंकि जो लास्ट मिशन में चंद्रयान 2 में लैंडर और रोवर के नाम थे उन्हीं को कंटिन्यू किया है chandrayaan 3 में भी। अच्छी बात है, आपके लिए जनरल नॉलेज में ज़्यादा एड ऑन नहीं होगा, क्योंकि isro ने याद है कि रिटेन किए हैं नेम्स जो चंद्रयान 2 में लॉन्च किए थे वही नेम्स रिटेन किए हैं। लैंडर का नाम है विक्रम जो लैंड कराएगा, और उससे जब रोवर निकलेगा उसका नाम है प्रज्ञान। प्रज्ञान का संस्कृत में मतलब संस्कृत फॉर विजडम, याद रखिए संस्कृत प्रज्ञान का मतलब होता है इंग्लिश में विजडम। ओके, तो याद रखना आपको कि जो रोवर है फिर वो केमिकल एनालिसिस करेगा। तो तीन मॉड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, अब आगे हम बढ़े, देखिए कुछ इमेजेस मैंने यहाँ पर बना रखी हैं, आप इन इमेजेस को एक बार देख सकते हो। chandrayaan 3 की इमेजेस हैं, ठीक है, इनके बेसिक यहाँ पर फैक्ट्स लिखे हुए हैं। बट दिमाग में आ रहा होगा एल वी एम थ्री रॉकेट का यूज़ कर रहे हैं हम, इसका वेट कितना है इस रॉकेट का, मतलब ये जो हम भेज रहे हैं याद रखिएगा रॉकेट, उसका वेट कितना है। तो वेट ऑफ द रॉकेट मैं आपको बता देता हूँ। रॉकेट में तीन चीज़ें हैं mainly, that is propulsion, lander और रोवर, ठीक है। प्रपल्शन का वेट है 2148 केजी, ओके, याद रखिएगा। लैंडर का है 1752 केजी और रोवर का है 26 केजी, मतलब टोटल वेट जो रॉकेट का है वो है 3900 केजी। तो ये भी याद रखना है, total weight of the rocket कितना है 3900 केजी। ओके, तो सबसे ज्यादा भारी आप देखें प्रपल्शन है, फिर लैंडर है और सबसे हल्का 26 केजी का रोवर है। ओके, तो ये भी पता होना चाहिए कि क्या वेट है। अब अगर वेट पूछ लिया है, अब आपसे कोई पूछे अच्छा बताओ chandrayaan 3 का ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव तो क्लियर है वैसे कि हमें साउथ पोल में पहुंचना है लूनर सरफेस के। तो याद रखिए to demonstrate safe and soft landing हमें लूनर सरफेस में करानी है, और ऑफकोर्स हम कहाँ लैंडिंग करा रहे हैं, साउथ पोल में करा रहे हैं, तो ये डिफिकल्ट भी होता है साउथ पोल में लैंड कराना। दूसरा यार कि रोवर जो हमारा वो मून पर पहुंच सके, तो यार to demonstrate rover roving on the moon, moon पे रोव कर सके, चल सके। ओके, तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। और टू कंडक्ट इन सिटू, फिर रोवर क्या करे, इन सिटू साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट जो भी केमिकल एनालिसिस हैं वो सब वो रोवर कर सके। ये हमारे बेसिक एजेंडाज हैं, बेसिक ऑब्जेक्टिव है chandrayaan 3 के। ओके, अब आप सोचोगे सर chandrayaan 3 में हम भेज रहे हैं मिशन, कुछ लोग ऐसा सोच रहे होंगे कितना पैसा लग रहा है इसका। बिल्कुल, इसका एस्टिमेटेड बजट अप्रॉक्सीमेटली 650 करोड़ है। अब आप देखेंगे बड़ा सोशल मीडिया में ट्रोल हो रहा था, आदि पुरुष का मूवी इतनी अच्छी नहीं थी, ऑफकोर्स अच्छी ही नहीं थी, तो आदि पुरुष मूवी इससे ज़्यादा महंगी बनी थी। ओके, तो लोग इस पर ट्रोल कर रहे थे, बट वो तो मैंने आपको याद करने के लिए बताया। बट याद रखिए एस्टिमेटेड बजट जो इसका है अप्रॉक्सीमेटली 615 करोड़ रुपीज़ है, जहाँ पर हम इससे चांद तक या मून तक पहुँच रहे हैं। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, isro चीफ तो मैंने बता दिया एस सोमनाथ है, बट याद है कि इस मून मिशन को लेड कौन कर रहा है? वो लेड कर रही है rocket women of the India. Remember this is very important question, rocket women of the India जो इंडियन मून mission chandrayaan 3 को लेड कर रही थी, जिनका नाम है रितु श्रीवास्तव। तो याद रखिएगा रितु श्रीवास्तव का नाम आपको याद रखना है, she the rocket women of India, Lucknow UP से बिलोंग करती है ये वुमेन, isro में साइंटिस्ट हैं। ओके, और याद रखिएगा मिशन डायरेक्टर चंद्रयान 2 की मिशन डायरेक्टर भी थी ये, और even she was deputy operation director of Mangalyaan. तो एमओएम जो मार्स ऑर्बिटर मिशन किया था हमारा, उसकी भी डेप्यूटी ऑपरेशन डायरेक्टर भी ये थी। ओके, लखनऊ यूपी से बिलोंग करती हूँ, मैंने बताया she is known as what, rocket women of India. तो याद रखना आपको रितु श्रीवास्तव का नाम एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि इस मिशन को लेड किसने किया। ओके, अब मैं आपको डिस्कस करना चाहूंगा पुराने चंद्रयान, अभी तक हमने दो मिशन लॉन्च किए हैं चंद्रयान पर, चंद्रयान 1 और Chandrayaan 2। Chandrayaan 2 was failure of course, अभी हम chandrayaan 3 भी लॉन्च कर दिया हमने। पर अगर हिस्ट्री बताऊं मैं चंद्रयान मिशन की, ओके, तो यार कि अभी तक इंडिया दो लूनर मिशन लॉन्च कर चुकी है, ऑफकोर्स थर्ड अब लॉन्च कर दिया है, बट पुराना अगर मैं बात करूँ तो दो लूनर मिशन लॉन्च कर चुकी है। पहला चंद्रयान मिशन जो था, फर्स्ट चंद्रयान मिशन, वो 22 अक्टूबर 2008 में लॉन्च किया गया था। ओके, और मिशन का मिशन का द मिशन वाज नोन, क्यों फेमस रहा, first discovery of water on the moon, मतलब उसने बताया कि मून में वाटर है, and later it led to many other discoveries also, बहुत सारी डिस्कवरीज इससे बाद में पता भी चली। ओके, तो ये सक्सेसफुल था चंद्रयान 1। ओके, फिर chandrayaan 2 mission जो हमने लॉन्च किया वो 22 जुलाई 2019 में लॉन्च किया। तो अब देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली देखा जाए तो 20, 21, 22, 23, मतलब अराउंड 4 साल बाद हमने वापस अपने chandrayaan 3 को लॉन्च कर रहे हैं। ओके, तो 4 साल हो चुके हैं वो इंसिडेंट को जो हमारा फेलियर हुआ था, है ना। उसमें हुआ क्या था कि हम ऑर्बिट तक तो हमारा पहुंच गया था, फिर ऑर्बिट से जब लैंड करने की बात थी ना, रोवर तो नहीं निकल पाया था, लैंड ही नहीं कर पाए थे हम। ओके, तो lander made it to the lunar orbit, मैंने बताया ना लूनर ऑर्बिट तक पहुंच गया था, but was later lost just 2.1, जब वो लैंड करने वाला था सरफेस में मून के, तो 2.1 kilometre above the moon surface पे वो लॉस्ट हो गया था। ओके, तो that was a failure, rover तो पहुंच ही नहीं पाया, लैंडर ही लॉस्ट हो गया आपका जो रोवर को लेके जा रहा था। ओके, और तो चंद्रयान 2 के बारे में याद रखना आपको 22 जुलाई 2019 में लॉन्च किया गया था। कौन से व्हीकल से लॉन्च किया गया था? GSLV Mark 3, geosynchronous satellite launch vehicle Mark 3 से लॉन्च किया गया था। इस बार दूसरा व्हीकल यूज किया जा रहा है, ये भी याद रखना है। चंद्रयान 2 जो था, लूनर मिशन एक्सप्लोर, वो भी मून के साउथ पोल में जा रहा था और अभी तक कोई भी कंट्री मून के साउथ पोल पे नहीं गई थी। तो चंद्रयान 2 तो फेल हो गया, तो हम अभी भी नहीं पहुंचे हैं, बट chandrayaan 3 अगर सेफ लैंडिंग करा देता तो we are going to be the first country in the world. तो we should be proud of that कि हम फर्स्ट कंट्री होने वाले हैं वर्ल्ड के। Okay, launching vehicle will be carrying an, जो चंद्रयान 2 की मैं बात कर रहा हूँ उसमें भी ऑर्बिटर था एक, ठीक है, रोवर था प्रज्ञान और लैंडर था, वहाँ पे ऑर्बिटर, रोवर और लैंडर थे, वहाँ पे तीन चीज़ें थी। इस बार प्रोपल्शन मॉड्यूल है, रोवर है और लैंडर है। ओके, तो ये थोड़ा सा याद रखना आपको। उस टाइम पे isro के जो साइंटिस्ट थे, चीफ जो थे, मतलब साइंटिस्ट ही चीफ कहूँगा, के शिवन थे, उनका आपने बहुत देखा होगा, बहुत न्यूज़ में भी रहे थे। प्राइम मिनिस्टर ने उनको कंसोल किया था, उन्होंने वहाँ पर उनके आंसू आ गए थे जब मिशन फेल हुआ था। बट अब chandrayaan 3 में एस सोमनाथ हैं और देखते हैं कि हमारी सेफ लैंडिंग हो पाती है, तो हम उसको विश करेंगे कि chandrayaan 3 की सेफ लैंडिंग हो। ओके, तो ये तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्चुअल पॉइंट्स जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आई होप ये जो पॉइंट्स है ये आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे और ये Lecture बहुत शॉर्ट Lecture है बट एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट Lecture है। ओके, तो अगर chandrayaan 3 के बारे में आपसे कोई पूछे तो इतना बेसिक आपको chandrayaan 3 के बारे में पता होना चाहिए। ओके, इस तरह के फैक्ट्स आपको अच्छे लग रहे हो, आप लेक्चर्स पसंद आ रहे हो और आप चैनल को कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं जो कि एक वॉलंटरली कॉन्ट्रीब्यूशन है, if you want to donate तो हमारे चैनल को आप डोनेट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर यहाँ पर मेंशन है, if you want to donate आप डोनेट कर सकते हो। ओके, अब मैं अपने नोट्स के बारे में बात कर लूँ। याद रखिएगा इस तरह के लेक्चर्स तो इंपॉर्टेंट होते ही हैं और हमारे लेक्चर कोर्सेज भी इंपॉर्टेंट हैं जो एप्लीकेशन में अवेलेबल हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहाँ पर आपको मेरे सारे लेक्चर्स जो हैं हर सब्जेक्ट के, polity, geography, history, environment, economics, current affairs, pre, main, सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा मेरे एप्लीकेशन में। तो एक बार ऐप को जरूर विजिट करो। अब वहाँ पर आप जाओगे तो वहाँ पर आपको मेरे नोट्स के बारे में भी डिटेल मिलेगी, हैंड रिटन नोट्स। ओके, तो आप इन नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो। याद रखिएगा अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है, कम टाइम है आपके पास, आप नोट्स ऑर्डर कर सकते हो। हर सब्जेक्ट्स के नोट्स अवेलेबल हैं, पॉलिटी हो, एनवायरनमेंट हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स अवेलेबल हैं। ओके, आप चाहें तो सैंपल अगर आपको देखने हो हैंड रिटन नोट्स के तो एक बार आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। नंबर मैंने लिख रखा है, आप उस पर व्हाट्सएप करिए, मैं आपको नोट्स के सैंपल भी दिखाऊंगा। टोटल 12 बुकलेट्स हैं, याद रखिएगा स्टैटिक जीके से लेके सारे नोट्स हैंड रिटन अवेलेबल हैं, उनको आप ऑर्डर कर सकते हो। All over India the notes available. Okay, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, pre mains answer writing optional की क्लासेस चाहिए आपको, तो एक बार ऐप को जरूर विजिट करो, वहां पर आपको मेरी सारी क्लासेस अवेलेबल होंगी। कम टाइम पे कैसे प्रिपरेशन की जा सकती है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। ओके, कोई डाउट क्वेरी है जरूर बताइए। chandrayaan 3 एक इंपॉर्टेंट मिशन है, I hope for the success of landing, क्योंकि लॉन्च तो सक्सेसफुल हो चुका है, अब लैंडिंग भी सक्सेसफुल होगी और that would be the great thing for us, और इंडिया पहली कंट्री बन जाएगी साउथ पोल में पहुंचने के लिए। ओके, तो आई होप आप लोग भी चाहते हैं chandrayaan 3 के बारे में डिटेल्स आती रहें और अभी अगस्त में वापस ये चीज़ न्यूज़ में आएगी, तो मेरा मानना है इंटरव्यूज हो, कमिंग एग्जाम्स हो, chandrayaan 3 आपके एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन होने वाला है, तो ज़रूर इसके बारे में पढ़ें। कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए। आपके कोई टॉपिक्स हैं जो आप चाहते हैं मैं उनको पढ़ाऊं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं आपके कमेंट रीड करता हूं और उसके अकॉर्डिंग लेक्चर्स बनाता हूं। प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर जरूर करें, इसमें कम टाइम पे chandrayaan 3 के बारे में अगर किसी को जानना हो वो जान सके एक बेसिक तरीके से। ओके, तो वीडियो को शेयर जरूर कर दें अपने डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख सकें। So thank you everyone and have a nice day.